दिल्ली के हिर्दय में बसा प्रगती मैदान दशकों से रहा है राश्ट्र की प्रगती के प्रदर्शन का प्रतीख विकास की नित नई बुलंदियों को छूते देश की आवश्यक्ता के अनुरूप प्रगती मैदान के इंफ्रस्ट्रक्चर को आधुनिक और भविश्य उन्मुखी बनाने की लगातार महसूस की जा रही थी जरूरत देश की राजधानी बने देश वासियों की आकांग्शाओं देश के संकल्प और देश के सामर्थ का भव्य प्रतीख इसी सोच के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के यशस्वी नेत्रत्व में दिल्ली में विश्वस्तरिय इंफ्रस्ट्रक्चर की दिशा में पिछले कुछ वर्षों में समग्र और सतत प्रयास किये गए हैं उसी कड़ी में शामिल है प्रगती मैदान को आधोनिक और पुनर विकसित करने का प्रधानमंत्री जी का निर्णे इस परियोजना के तहट 42 लाख वर्ग फीट क्षेतर फल में हो रहा है निर्मान यहां आज बनकर तयार हो चुके हैं चार एक्जिबिशन हॉल 72,000 वर्ग मीटर में फैले यह हॉल नवीनतम सुविधाओं से युक्त हैं इन हॉलों का उप्यूग कारे क्रमों और प्रधर्शनियों के लिए किया जा सकेगा पोरी तरह एर कंडिशन हॉल्स विजिटर्स को सुखद अनुभाव देंगे अपने नई स्वरूप में प्रगती मैदान, उद्यम और नवाचार को बढ़ावा देने में महत्वा पूरण भूमी का निभाएगा आज चार एक्जिबिशन हॉल का लुकारपन प्रधान मंत्री जी के द्वारा किया जा रहा है प्रगती मैदान के पुनर विकास का एक एहम भाग है अत्याधुनिक अंतर राश्ट्रिय सहसम्मिलन केंद्र यानी IECC इसका मुख्या कर्शन है कन्वेंशन सेंटर जो है स्थानिय आर्किटेक्ट्चर और आधुनिकता का अनूठा संगम इसमें एक साथ साथ हजार लोगों के बैठने की सुविधा होगी कन्वेंशन सेंटर के सामने विस्तरित फ्रंट प्लाजा इसके आकर्शन को और बढ़ाएगा पुनर विकसित प्रगती मैदान में लगभग 4,800 वहनों की भूमिगत पार्किंग बनाई गई है प्रगती मैदान को जोडने वाली महत्वपूर्ण सडकें, भैरो मार्ग और मथुरा रोट पर ट्रैफिक को सुगम बनाने के लिए पुनर विकास परियोजना के अभिन अंग के रूप में एक टनल और छे अंडर पास बन रहे हैं इनके तैयार हो जाने के बाद नागरिकों को आवाजाही में आसानी होगी और ट्रैफिक जाम और प्रदूशन से छुटकारा मिलेगा पुनर विकसित प्रगती मैदान प्रधान मंत्री जी के न्यू इंडिया के संकल्प को देगा नई मस्भूती और बनेगा आत्म निर्भर भारत का सशक्त प्रतीख